भीलवडा के नैशनल हाइवे 758 पर चावंडिया चोराहे के निकट एक पशु आहार से भरे हुए ट्रक ने आगे चल रही रोडवेज बस को पीछे से टक्कर मार दी टक्कर लगने के बाद रोडवेज बस में अफरा तफ्री मच गए वही एक यात्री को हल्की चोटाई टक्कर मार दी जिससे रोडवेज बस में कुछ देर तक अफरा तफ्री मच गई और लोगों की चीक पुकार मच गई वही इस हाथसे में बस में सवार 12 निवासी नरेश गहलो गया जिसको एम्बुलेंस की मदद से सवाई पूर चिकित्साले लाया गया जहां प्राथमी कुपचार के बाद छुटी गी सूचना पर पुलिस मौकी पर पहुची वही आत्रियों को अन्य वाहनों से रवाना किया तता दुरगटना गरस्त वाहनों को अपने कबदे में लेकर पुलिस चोखी लाकर खड़ा करवाया